हेलो दोस्तों, SMART Accounting RSNR के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है और मैं हूं मोहन सुथार, स्मार्ट कंप्यूटर्स रायसिंहनगर से। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भी Tally सॉफ्टवेयर ने जो एक अपना नया वर्जन बहुत ही जल्द लॉन्च करने वाली है, जिसकी एक एस्टिमेटेड डेट उम्मीद है अक्टूबर 2020 के एंड तक हो जाना चाहिए और उसका नाम है Tally Prime. तो दोस्तों, आज तक हम जिस सॉफ्टवेयर को Tally dot E R P nine के नाम से जानते थे, अब जब से Tally Prime लॉन्च हो जाएगा तो उसका नाम चेंज करके Tally E R P nine से चेंज करके उसका नाम है जो Tally Prime Tally सॉफ्टवेयर है जो रखने वाला है। तो दोस्तों, क्या डिफरेंस है Tally dot E R P nine software में और Tally Prime के सॉफ्टवेयर में, कितना कुछ इसमें बदलाव करने की कोशिश करी है, तो ये सब कुछ आज हम पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे प्रैक्टिकल के साथ, यानी कि कितना इसमें चेंजिंग किया गया है। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है आप इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन का बटन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर जरूर क्लिक कर लें, क्योंकि हम इस चैनल के माध्यम से Tally, Busy Accounting और टैक्सेशन से रिलेटेड जो भी नई नई Updation और जानकारियाँ होती है वो इस चैनल के माध्यम से हम देते रहते हैं। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके भी ज़रूर बताना। अगर वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो आप इसे लाइक शेयर भी ज़रूर कर देना। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों, ये है Tally Prime का एक स्टार्टअप पेज। तो हम Tally Prime में एंट्री करने से पहले हम Tally E R P nine software को भी बराबर में ओपन करेंगे और दोनों में ये डिफरेंस देखेंगे भी जब Tally Prime ओपन करते हैं सॉफ्टवेयर को तो उसका स्टार्टअप पेज किस तरीके से आता है और Tally E R P nine का सॉफ्टवेयर का जो स्टार्टअप पेज है वो किस तरीके से आता है। तो इसको मैं एक बार मिनिमाइज़ करूँगा। तो सबसे पहले अगर हम बात करें इनके लोगों के, तो इनके लोगों के डिज़ाइन में भी थोड़ा बहुत चेंजिंग किया हुआ है। जो पहले वाला जो लोगो था ये हमारा इस तरीके का लोगो था और जो Tally Prime का जो अभी लोगो आने वाला है वो इस तरीके का रहने वाला है। तो ये तो था एक लोगो का स्टार्टअप। अब जब हम Tally Prime को जब हम ओपन करेंगे तो उसका जो स्टार्टअप पेज है, यानी कि उसका जो स्टार्टिंग होने का जो तरीका वो इस तरीके से रहेगा और जो Tally E R P nine का जो तरीका है वो इस तरीके से रहता है, जो कि हम बहुत सालों से इसको यूज़ भी कर रहे हैं। तो इसका जो startup company information related, select company, login as remote user, create company, backup, restore, quit, ये इस तरीके का स्टार्टअप पेज आता है। और जब हम Tally Prime को ओपन करते हैं तो वो इस तरीके से आता है। तो अगर हम स्टार्टअप पे जो इन्होंने चेंजिंग करी है वो इस तरीके से करी है भी जब हम Tally E R P nine में कंपनी को सेलेक्ट करते हैं या कंपनी को हम क्रिएट करते हैं तो हमें दो एक अलग अलग विंडो ओपन करनी पड़ती है। यानी कि जब हम किसी कंपनी को ओपन करना हो तो हम सेलेक्ट कंपनी पे जाते हैं तो वो नेम ऑफ लिस्ट यानी कि लिस्ट ऑफ कंपनी के जितने भी हमारे नाम है वो यहाँ पर शो करता है।
और अगर हमें नई कंपनी क्रिएट करनी होती है तो हम क्रिएट पे जाके एक नई विंडो ओपन करते हैं। लेकिन Tally Prime ने इसको एक ही विंडो में रख दिया है, यानी कि आप स्टार्टिंग पे आप इसमें देख सकते हो कि इन्होंने स्टार्टिंग में ये सब कुछ पॉइंट दे दिया, create company, select a remote company, और या पे ये पाथ लोकेशन, या आप अपने किसी ड्राइव से डायरेक्ट को डाटा उठाना चाहते हो तो ये भी ऑप्शन इसने दे दिया है। अगर आपकी कंपनी आप सेलेक्ट करना चाहते हो तो इसमें से हम सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर हमें कंपनी नई क्रिएट करनी है तो हम यहाँ से बैक जाने की ज़रूरत नहीं है, हम सीधा डायरेक्ट यहाँ पे क्रिएट कंपनी पे भी जाके इंटर प्रेस करेंगे तो कंपनी क्रिएट यहाँ से कर लेंगे। तो दोस्तों कंपनी क्रिएट करने का जो तरीका है वो लगभग वही है जैसा Tally dot E R P nine में अभी चल रहा है, वो सेम प्रोसेस यहीं पे भी है। लेकिन Tally E R P nine ने कुछ ऐसे फीचर हैं जो हिडन कर देता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो एफ बारह इसका कॉन्फ़िगरेशन, और मैं यहाँ पे एफ बारह प्रेस करता हूँ तो कुछ अगर ये आपके सामने मैं इन सभी फंक्शन को अगर नो कर देता हूँ मैं, तो जो टेली कंपनी क्रिएट करते वक्त जो विंडो ओपन होएगी वो आपके सामने इस तरीके से होएगी। अगर आप सभी फीचर देखना चाहते हो, सिक्योरिटी कंट्रोल वगैरह, करेंसी सिंबल वगैरह के निशान या डेसिमल के पॉइंट्स वगैरह, तो आप कंपनी क्रिएट करते वक्त कीबोर्ड से हम एफ बारह से प्रेस करेंगे एफ बारह को, और इन सभी फंक्शन को हम यस कर देंगे, यानी कि इनेबल करेंगे, तो ये सारे फंक्शन सिक्योरिटीज़ के और ये कंपनी के जो base currency symbol, formal name वगैरह शो होना स्टार्ट पे हो जाएगा। तो ये तो था कंपनी क्रिएट करना। और उसके बाद में अगर आपका जो डाटा है आप डायरेक्ट किसी आपने पेन ड्राइव में या किसी अदर ड्राइव में आपने सेव कर रखा है, पर्टिकुलर आप एक ही कंपनी को रन कराना चाहते हो, तो आप यहाँ से ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हो, सिलेक्ट फ्रॉम ड्राइव। तो आपसे ड्राइव पूछेगा कौन सी ड्राइव है, अगर आपके पास सी ड्राइव में डाटा है, डी ड्राइव में डाटा है, कौन से डेस्कटॉप पे है, डॉक्यूमेंट में है या डाउनलोड के फोल्डर में है। तो जो भी आप ड्राइव सेलेक्ट करना चाहते हो, जैसे कि सी ड्राइव है, तो सी ड्राइव में जो भी आपके पास फोल्डर बने होंगे वो सब फोल्डर आपको यहाँ पर भी शो कर देगा। यानी कि आपका जो भी लोकेशन है यहाँ पर आपको कॉपी पेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट यहीं से भी उस पाथ पे जा सकते हो। लेकिन ये जो फैसिलिटी थी ये हमारी टेली कंपनी में जब हम कंपनी को अगर सेलेक्ट करना हो तो यहाँ पर हमें मैनुअल रूप से इसका जो पाथ है वो चेंज करना पड़ता है। यहाँ पे ये जो भी हमारा सी ड्राइव, ई ड्राइव या किसी भी ड्राइव में अगर हमारा डाटा का लोकेशन जो है उसका हमें मैनुअल रूप से पाथ यहाँ पे देना पड़ता है। लेकिन Tally Prime ने इसको एक शॉर्टकट बना दिया, आप पर्टिकुलर उस फोल्डर पे क्लिक पे क्लिक करके वहाँ तक जा सकते हो, फोल्डर से सब फोल्डर में एंटर हो सकते हो। तो ये स्टार्टअप में कुछ एक ये बदला हुआ है।
तो जब हम कंपनी क्रिएट करते हैं तो हालांकि मैंने एक कंपनी क्रिएट की हुई है, कंपनी क्रिएट करने का जो प्रोसेस है वो बिल्कुल सेम है, उसमें कोई डिफरेंस इन्होंने नहीं रखा है। तो अब कई बार ऐसा भी हो सकता है, जैसे यहाँ पे मैंने ये जो पाथ है मेरा, अभी जो प्रेजेंट टाइम में जो मेरा डाटा यहाँ पे सेव हो रहा है वो डी टेली स्लैश डाटा के अंदर यहाँ पे डाटा मेरा सेव हो रहा है। तो जब इस पर मैं इंटर प्रेस करता हूँ तो हो सकता है आपका डाटा यहाँ से ये जो लिस्ट ऑफ कंपनी है यहाँ से गायब कर देगा, यानी कि इसको हिडन कर देगा। तो आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप इसी लोकेशन पर आके अगर आप इंटर प्रेस करोगे तो आपकी लिस्ट ऑफ कंपनी यहाँ पे एक बार सारी शो करना शुरू कर देगा ये। तो मैंने एक डम्मी के रूप में एक कंपनी क्रिएट करके रखी हुई है, तो उसको मैंने मैं यहाँ पे मैं डालता हूँ, सेम वही यूज़र नेम और पासवर्ड भी मेरे को देना पड़ेगा। तो ये कंपनी ओपन होते वक्त इस तरीके का डिस्प्ले यहाँ पर दिखेगा। और जब हम टेली में कोई कंपनी ई आर पी नाइन में जब कोई कंपनी को हम सेलेक्ट करके ओपन करते हैं, जैसे कि मैं इसको करता हूँ मैं, तो इसका जो गेटवे ऑफ टेली यानी कि होम पेज स्टार्टअप पेज है वो इस तरीके से दिखेगा और Tally Prime का वो इस तरीके से दिखने वाला है। इसमें भी कुछ अगर व्यू की अगर बात करें तो इसमें कलर जो दिया है वो एक अच्छे जो बड़ी बड़ी कंपनियां एक बड़े बड़े सॉफ्टवेयर जो यूज़ करते हैं, बहुत महंगे सॉफ्टवेयर होते हैं तो 2 या 3 लाख रुपए वाले, उसको उस डिज़ाइन में इन्होंने बनाने की कोशिश करी है टेली को। और ये जो टेली है वो एक पर्टिकुलर एक ही कलर कॉम्बिनेशन में चल रही है स्टार्टअप से ही। जब से Tally dot E R P nine setup इन्होंने क्रिएट किया है वो एक ही कलर से चल रहा है। और यहाँ पर इन्होंने एक थोड़ा सा लाइट कलर में देने की कोशिश करी है। तो लगभग जो यहाँ पे एरिया जो हमें दिखता है, करंट पीरियड वगैरह है, करंट जो डेट आ रही है या नेम ऑफ कंपनी है या डेट ऑफ लास्ट एंट्री है, वो सब कुछ यहाँ पर भी शो होएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे करंट पीरियड है, नेम ऑफ कंपनी है, या आपने जो करंट डेट है या डेट ऑफ जो लास्ट एंट्री आपने करी है वो सब कुछ यहाँ पर दिखेगा। लेकिन गेटवे ऑफ टेली के जो फीचर्स हैं इसमें काफ़ी कुछ चेंजिंग इन्होंने कर दी है। आप यहाँ पर देख सकते हो इस मास्टर्स हेड में यहाँ पे create alter chart of accounts आ रहा है, लेकिन Tally dot E R P nine में यहाँ पर मास्टर्स में अकाउंट है, अकाउंट्स इन्फॉर्मेशन और इन्वेंट्री इन्फो का यहाँ पे मेन्यू इन्होंने दे रखे हैं। तो ये मेन्यू इन्होंने यहाँ से हटा दिए हैं। यानी कि जब आपको कोई लेज़र या स्टॉक आइटम क्रिएट करनी है तो आपको जो Tally E R P nine में अलग-अलग ऑप्शन है अकाउंट्स के लिए, आप अकाउंट इन्फो पे जाते हो, कोई स्टॉक आइटम अगर आपको क्रिएट करनी होती है तो आप इन्वेंट्री इन्फॉर्मेशन को सेलेक्ट करते हो। लेकिन प्राइम में इन्होंने क्रिएट का वन टाइम ही ऑप्शन दे दिया।
भी आप क्या क्रिएट करना चाहते हो। जैसे हम क्रिएट पे इंटर प्रेस करेंगे तो वो अकाउंटिंग और इन्वेंट्री की डिटेल है वो यहीं पर ही आ जाएगी। कि अगर आप कोई लेज़र क्रिएट करना चाहते हो या स्टॉक आइटम क्रिएट करना चाहते हो या कोई यूनिट क्रिएट करना चाहते हो या कोई गोडाउन वगैरह, किसी भी टाइप की इन्वेंट्री मास्टर से संबंधित कोई भी अगर आपको ग्रुप वगैरह या स्टॉक आइटम क्रिएट करनी है तो यहाँ से आप क्रिएट कर सकते हो। यानी कि आपको अब दो टाइप की विंडो ओपन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इन्वेंट्री के लिए अलग और जो हमारे लेजर्स होते हैं उसके लिए अलग। तो हम लेज़र क्रिएट करते हैं तो लेज़र क्रिएट करने का भी प्रोसेस उन्होंने बिल्कुल सेम ही रखा हुआ है, जैसा कि हम टैली में हम लेज़र क्रिएट करते हैं और क्रिएट। इन्होंने ये ऑप्शन है जो हटा दिया डिस्प्ले का, इसमें उन्होंने क्रिएट और अल्टर दो ही ऑप्शन इन्होंने रखे हैं नई टैली के प्राइम में, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, एक क्रिएट का और एक अल्टर का। तो क्रिएट, अगर लेज़र क्रिएट करना हो तो हम लेज़र को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर क्रिएट करेंगे। लेकिन जब इसमें हम लेज़र क्रिएट करेंगे तो इसमें भी सेम वही प्रोसेस है और Tally Prime में भी वही प्रोसेस इन्होंने रखा है। तो यहाँ पे मैं एक डमी के लिए एक लेज़र बना रहा हूँ मैं, एबीसी ट्रेडिंग कंपनी का। तो ये मेरे लिए सप्लायर्स है, तो मैं इसे सेंडरी क्रेडिटर्स में इसको रखूँगा मैं। और इंटर प्रेस करते हुए यहाँ पे सब कुछ इनका एड्रेस वगैरह फिलअप करते हुए इसको मैं आगे बढ़ूंगा। तो यहाँ पे इसका पोस्टल कोड वगैरह यहाँ पे रहेगा। तो सब कुछ जो जीएसटी से संबंधित Regular Dealer है या अनरजिस्टर्ड है, वो सब कुछ जो पहले अभी तक चल रहा है वो सब कुछ सेम प्रोसेस यहाँ पर भी रहता है। और इंटर प्रेस करके इसको हम एक्सेप्ट करेंगे। तो ये एक थोड़ा सा कलर का जरूर चेंजिंग किया, बाकी इन्फॉर्मेशन है जो लगभग सभी सेम ही दी है। तो इसी तरीके से हम स्टॉक आइटम को भी क्रिएट कर सकते हैं। आप स्टॉक ग्रुप अगर ऑलरेडी पहले अगर बना के रखना चाहते हो तो स्टॉक ग्रुप भी बना सकते हो, स्टॉक की कैटेगरी भी आप बना सकते हो, स्टॉक आइटम, यूनिट, गोडाउन्स वगैरह भी पहले क्रिएट करके रख सकते हो। तो मैं स्टॉक आइटम को क्रिएट करूंगा। जैसे यहाँ पे मैंने कीबोर्ड लिख दिया, कीबोर्ड, और इसका मैं जो भी ग्रुप बनाना चाहूँ तो यहाँ पे इसका जो शॉर्टकट हम टैली में अभी तक यूज़ कर रहे थे एल्ट प्लस सी शॉर्टकट का, तो इसमें भी हम एल्ट प्लस सी से भी शॉर्टकट जो ग्रुप है इसका क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन इसमें ग्रुप को शॉर्टकट क्रिएट करने के बजाय एक ऑप्शन इन्होंने यहीं पे दे दिया है क्रिएट का। यानी कि अगर आप प्राइम में रखना चाहते हो तो ठीक है, अदरवाइज आप नया ग्रुप क्रिएट करना आपको तो आप यहाँ से ही सीधा क्रिएट पे जाओगे और इंटर प्रेस करोगे तो आपके सामने भी जो ग्रुप क्रिएशन की विंडो वो ओपन होके आ जाएगी। जैसे यहाँ पे मैंने लिख दिया भी एच पी कीबोर्ड और इंटर प्रेस करके मैंने इसको एक्सेप्ट कर दिया। और इस तरीके से सेम इसका जीएसटी इनेबल वगैरह और इसका जो एसएसएन कोड वगैरह, इसकी डिस्क्रिप्शन वगैरह सब कुछ सेम रहेगी। जैसे मैंने यहाँ पे दे दिया एच पी और इसका एच एस एन कोड मैंने डाल दिया एक टेम्परेरी के रूप में, और टैक्सेबल, और इसका जो जीएसटी रेट है जो भी एक बार मैं बारह परसेंट रख रहा हूँ और इसको सेव करूँगा। तो स्टॉक आइटम क्रिएट करने का भी तरीका भी लगभग सेम है, इसमें भी किसी भी टाइप की कोई चेंजिंग इन्होंने नहीं करी है। लेकिन जो चेंजिंग करी है वो एक यहाँ पर शॉर्टकट ऑप्शन इन्होंने दे दिए हैं, जैसे स्विच टू। अगर आप इस पर जाओगे, जैसे आप मेन विंडो पे आ गए, अब गो टू पे जैसे भी आप क्लिक करोगे इस पर, चाहे तो आप कंट्रोल जी से भी जा सकते हो या अपने माउस से इस कर्सर से इसके गो टू पे क्लिक कर सकते हो। तो जैसे आप गो टू पे क्लिक करोगे तो आपके सामने जो आपको ओपन करना है, जैसे कॉमन रिपोर्ट होगी आपके लिए, बैलेंस शीट आपको रूटीन में ही ओपन करते हो, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट्स के जो लेजर है वो आप रूटीन में ओपन करते हो, कैश बुक है, डे बुक है, लेजर वाउचर्स है, स्टॉक समरी, ये जो मतलब रूटीन में जो जो हम यूज़ करते हैं इनको, तो इन्होंने एक शॉर्टकट इसी का दे दिया। जैसे आप बैलेंस शीट पे जाना, आप शॉर्टकट यहीं से बैलेंस शीट पे जा सकते हो। और एक जो चेंजिंग इन्होंने करी है, जब हम Tally E R P nine के होम पेज पे हम होते हैं तो यहाँ पर एक ऑप्शन हमारे सामने रहता है एफ ग्यारह और एफ बारह का, इसी की आप जीएसटी को इनेबल करना है, आपको टीडीएस को इनेबल करना है, टीसीएस को इनेबल करना है, यानी कि किसी भी टाइप के टैक्सेशन के मैटर को आपको एप्लीकेबल करना है, इन्वेंट्री से संबंधित कोई चेंजिंग करनी है या अकाउंट से संबंधित आपको कोई टाइप की चेंजिंग करनी है तो हम यहाँ से चेंजिंग कर लेते हैं। लेकिन Tally Prime ने यहाँ से इनको हटा दिया है, लेकिन इसको हटा के यहाँ पे कहाँ पे रखा है, तो आप यहाँ पर एक शॉर्टकट देख सकते हो, कंपनी। जैसे हम कंपनी पे क्लिक करेंगे तो वो फीचर इन्होंने यहाँ दे दिया है कॉन्फ़िगरेशन एफ ग्यारह का। काफ़ी सारे इन्होंने यहाँ पर चेंजिंग करी है। कंपनी में आप कंपनी क्रिएट करना चाहते हो, अल्टर करना चाहते हो, चेंज करना चाहते हो या आप कंपनी को शट करना चाहते हो, तो ये पासवर्ड वगैरह जो भी आप मैनेजमेंट इसका संभालते हो, यूज़र मैनेजमेंट का, वो यहाँ से आप चेंज कर सकते हो। और अगर आप चाहो तो गेटवे ऑफ टैली पे आके अगर आप एफ ग्यारह प्रेस करोगे तो भी आपके सामने वो फीचर खुल जाएंगे सारे। तो जब हम Tally E R P nine में जब हम कीबोर्ड से एफ इलेवन प्रेस करते हैं हम, तो इसमें हम देखते हैं हमें अकाउंटिंग ऑप्शन अलग मिलता है, इन्वेंट्री का फीचर अलग मिलता है और ट्रेजरी एंड टैक्सेशन का अलग मिलता है। लेकिन Tally Prime ने इन सभी को कॉमन करके एक ही विंडो में रख दिया। आप इसको देख सकते हो, ये अकाउंटिंग भी इसी में आ गया, इन्वेंट्री संबंधित भी सब कुछ डिटेल इसमें आ गई और ये टैक्सेशन से संबंधित सारी डिटेल यहाँ पर इन्होंने दे दी। इसमें अब जीएसटी भी आपका है, टीडीएस भी है, टीसीएस भी है, जो भी टैक्सेस हम यूज़ करते हैं वो सब इन्होंने यहीं पे दे दिया। जो भी आपको चेंजिंग करनी है, जो टैक्स आपको इनेबल करना है, उसे आप यहाँ से यस करके और इसकी डिटेल है जो फिलअप यहाँ से कर सकते हो। जो डिटेल फिलअप करने का तरीका वो वैसे ही है जैसा हम Tally E R P nine में अभी तक कर रहे हैं हम, और इसको हम एक्सेप्ट करेंगे और इसके बाद हम इसे भी एक्सेप्ट करेंगे। तो दोस्तों ये सब कुछ डिटेल्स है अभी इस Tally Prime के अंदर। ये एक स्टार्टिंग डेमो है, लेकिन जैसे ही इसको लॉन्च करेंगे तो बहुत सारे फीचर है इसमें अभी तक और ऐड होने वाले हैं।
तो इसको सेव करते इसको एक्सेप्ट करेंगे। तो ये सब कुछ F11 से हो जाएगा। अगर आप चाहो तो यहाँ से भी F11 से फीचर में से भी आप जा सकते हो। तो अगर आपको स्टॉक आइटम में या लेज़र से के अंदर किसी टाइप की कोई चेंजिंग अगर आपको करनी है तो आप यहाँ से अल्टर में जाके चेंजिंग कर सकते हो। किसी भी लेज़र को चेंज करना है तो आप लेज़र्स को सिलेक्ट करोगे और उसके बाद में कौन सा लेज़र चेंज करना है उस लेज़र की लिस्ट है जो आपके सामने यहाँ पर आ जाएगी। अगर आप यहीं से एक नया लेज़र क्रिएट करना चाहते हो तो आपके सामने एक क्रिएट का ऑप्शन इन्होंने यहाँ पर दे दिया शॉर्टकट, तो आप यहाँ से जाके एक नया लेज़र भी क्रिएट कर सकते हो। अगर आपको बने हुए ऑलरेडी जो आपने बना रखा है उसमें कोई चेंजिंग करनी है तो आप उसको सेलेक्ट करके उसमें जो भी आपको अमेंडमेंट, उसका कोई जीएसटी नंबर है, कोई एड्रेस है, मोबाइल नंबर, जो भी आपको Updation करनी है उसको चेंज आप कर सकते हो। तो यानी कि एक शॉर्टकट इनको बनाने की कोशिश करिए। अगर आप चलते के बीच में अगर कंपनी को चेंज करना आप चाहते हो तो आप कंपनी को भी चेंज कर सकते हो। तो जैसा कि जो प्रेजेंट टाइम में हमारी जो कंपनी जो ओपन है ये मैंने बना रखी है डेमो प्राइम के नाम से एक ओपन कर रखी है। अगर आपको दूसरी कंपनी चेंज करनी है तो आप चेंज कंपनी में जाओगे आप, तो आपको कौन सी कंपनी चेंज करनी है, सेलेक्ट कंपनी, इसमें से आप दूसरी कंपनी भी चेंज कर सकते हो। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम इसमें एंट्री करके भी हम देखेंगे भी परचेज, सेल, पेमेंट, रिसिप्ट और इनकी सबकी एंट्री किस तरीके से होती है और इनकी जो टैक्सेशन की जो रिपोर्ट होती है G S T R one, G S T R two, G S T R three B या G S T R four, C M P zero eight, वो सब कुछ इसमें हम बना के देखेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो कैसी लगी, एक ये डेमो का रूप जो था Tally Prime का, एक स्टार्टिंग डेमो है ये। जैसे ही इसका लॉन्च हो जाएगा तो काफ़ी सारे Updation इसमें और भी होने वाले हैं। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से हम सबसे पहले प्रैक्टिकल रूप से Tally Prime के वीडियो हम डालते रहेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।